अगर नवरात्री का ब्रत एक लोंग पर कर रहा है तो उसको करने दो, कोई नवरात्री का ब्रत एक गिलास दूद पर कर रहा है तो उसको करने दो, कोई नवरात्री का ब्रत केसे कर रहा है उसको करने दो, उसकी मर्जी, तुमारे घर में जैसा ब्रत होता है, तुमारे घर मे तो एक लोटा पानी एक कलश में जल भरतर रख लीजिए और रात भर उसको रखे रहें दो नौरातर चल रहा है वो सकते बिलपतर डालकर उस जल को नीम के पेड़के नीचे सारी विद्याएं आतिशक्तियां सारी देवी उस नीम के पेड़के नीचे विराजमन रहती है उस कलश में एक बिलपतर डालकर राध बरतर उस जल को पूरे घर में घुमा कर उस नीम के पेड़के नीचे समर्पित कर दीजिए महराज घर में भय लगना बंद हो जाएगा कोई बड़ी बिमारी आपको भेरेगी नहीं और उस बिमारी से उस रोग से आपमुक्त रहेंगे तो मिमारी आपको गेड़ेंगे, कलश रुकाई से नौ रात्रे में नौ दिन में से कोई ए दिन ऐसा ले लो जिस दिन कन्याओं का भोजन कराओ साथ में उनको लाल चुनडी बड़ाओ या कोई लाल बस्त्र लाल पूजन की सामागरी उनको दूख सुक में लेएगा नौ रात्रे में देवी जी की बाती लगाई जाती है वो लंबी लगाई जाती है लंबी बाती का प्रमाण अलग होता है लंबी बाती क्यों लगाई जाती है भगवान के मंदर में दीफ में देवियों की पूजन में लच्वी की ब्रग्धि के लिए कौन से देवता क्या लंबी बत्ती लगती है किसी मंदिर में किसी देवता को लगाने जाओ तो गोल बत्ती लगती है उसका भी प्रमान है लंबी बत्ती जहां लगाई है अगर लच्मी के सामने लगाई है तो लच्मी की लंबाई बढ़ती है लच्मी की बढ़ती है अगर खुल देवता के नामी की लगाई है तो बंश क भती भती होती है किंवारे शॉत ही नुटी साह distill ही कि मांद कि घुक बढ़ अर्छंधी कि अधियों तो बाती में देवस्ची अधियार कि गौल सित्ती में प Scottish plants पीपल के द्रच्च के नीचे कभी लंबी बाती नहीं लगता, बढ़के पेड़ के नीचे कभी लंबी बाती नहीं लगता, आउले के पेड़ के नीचे कभी गोल बाती नहीं लगता, आउले के द्रच्च के नीचे लंबी बाती नहीं लगता, आम के जो पत्ते जिस डाली मे लपेट कर ग्यारा वार उसका भाग जब उसको लपेट लोगे इस तरह से खट्टा करके आगे का जो भाग है यारा वार कच्छा सूत लपेटने के बद जो भाग पीछे का आगे का कोई भी हो उसको शहद में दुबा कर शिवजी को समर्पित कर दो किस जगह पर रखना है असुक सुंदरी वाली जगह असुक सुंदरी की जगह जानते हो आप लोग पहले भी आपको बताया है आज फिर आपको वर्णन कर दें जैसे यह गोल जला धारी है यह शिवलिंग रखा है यह दो जहां से पानी बहरा है बाबा के चरणारविंद राइट में श्री गनेजी का स्थान लेफ्ट में कार्तिके का स्थान बीच में अशुक सुंदरी की जगह शंकर भगवान की छे लड़कि उस छे लड़कियों में से एक लड़की का स्थान भगवान शंकर की एक बेटी का स्थान अशुक सुंदरी का सामने पत्म पुराण में स्पष्ट किया यह स्थान अशुक सुंदरी का शंकर भगवान की जला धारी में पारवती जी का हस्त कमाल उपर से जो एक एक बून प भगवान शंकर के मस्तक पर जलकी धार गिरा रही है कि बीच में जो अशुक संदरी का स्थान माहराज उस जगहाँ पर शेहद का मुख जो शेहद आपने भिंगोया है उस शेहद का मुख शंकर जी की ओर करकर इसी चेत्र के महिने में इनी नवरत्री में शंकर भगवान के उस अशुक सुंदरी की जगा पर शेहद का भाग शिव जी की ओर रख दें महाराज अगर घर में संपदा की कमी हो या कोई पैसा खा गया हो रुपिया नहीं दे रहा हो पैसा अटक गया हो तो उस शेहद को शिव जी की ओर मुख करकर उस आम के पल्लव की जो डंडी है उसको 11 डंडी कुमा रख दीजिए उससे अपनी कामना करकर आ जाईए हो सके उस शेहद में से थोड़ा सा शेहद किसी रुमाल पर किसी कपड़े में लगा कर उसको रख लीजिए जिस व्यक्ति से पैसे लेना है जिस पैसे मांग रहे हो उससे एक बार जाकर म लीजिए एक बर उसको खवर कर दीजिए बाबा चाहेगा बहुले ना तो नौरात्री में ही पैसा बापिस आजाएगा अगर शिव कर्पा कर दे ये बाबा की करून आम का पल्लव को साधन नहीं जिसको कलश के उपर रखा जाता है शिव की कर्पा जिस आम के पेड़ पर स कर भस्म हो जाते हैं वह उमका पेड़साद रण नहीं हो से है कि सहज नहीं है और वैसे भी शिव शिव है महाराजी आम का जो पत्ता होता है आम का जो पल्लव होता है उस आम के पत्ते पर हल्दी और सिंदूर इन दोनों से स्वस्तिक का निर्मान किया जाएए देवी जिन कन्याओं का विवाना हो पंचमी के दिन नवरात्रे की कोई सी भी पंचमी मतलब जो पंचमी तिती पड़े कि कोई भी नवरात्रा हो चाहे वो चार नवरात्रे में से चाहे वो पॉष का हो अश्विन का हो चेत्र का हो असाड का हो किसी भी नवरात्रे में आप कर सकते एक पान के पत्ते पर एक ही पत्ते पर जो दो स्वस्तिक बनेंगे एक हल्दी का बनेगा एक सिंदूर का बनेगा बस अंतर इतना है जो हल्दी का स्वस्तिक है उस पर कंकू के चावल रखना है और जो सिंदूर का है उस पर हल्दी के चावल रखना है इतना रखकर जिस के पेड़ के नीचे उसको रग दिया जाता है मातर साड़े तीन या चार महीने ऐसे रहते हैं जिसके अंतर उस लड़का लड़की का विवाँ पक्का हो जाता जिसका विवाँ नहीं होता केवल उसी के लिए जिसका मंगल विवाँ नहीं हो रहा है आमय के पल्लव में शिव का बरिप्रदान, आमय के पल्लव में short of tone कि आश्रष भाद यह दिन लोग देवी जी किस थापना करते हैं, तो किया इस थापना में क्या रखते हैं? कलश किस लिक करता आता है? कलश का क्रम क्या परने अभी तक कतां में बहुत सुना शिव महापुराण में कि दिये का महत्व क्या है आपने सुना दही का महत्व क्या है जल का महत्व क्या है पूरी शिव महापुराण में अपने अलग-अलग महत्व को जाना है पर ये नौ रात्रे में जो शिव महापुराण की कथा सुरू हो रही है नौ रात्रे में ज जब राजमन किया जाता है या चेत्र नवरात्रे में, शर्दी नवरात्रे में, असारी नवरात्रे में, आधिक आधिक पोश्च नवरात्रे में, हम शंकर की, हम जगजन्नी, जगदंबा की जब स्थापना करते हैं, या हम नूतन घर का प्रवेश करते हैं, या गणेजी की स ऐखर ठेटी तिए मेंधानेों। निपने मिभ्राज़ मिभ्राजि उस के अंधा, अपनोर कर साओज ँमें। त्थी कव्ड़ आखर अपन शुर। Kol त्झने थी ऊन्दर अखर जातें महाराज। तक आनले भिज्ग जाते एंखिर कर दृ। कलश विराजमान होगा और आज हर की पोड़ी पर प्रयाग राज में या उजयनी में नासिक में जो बड़े-बड़े कुम्ब के मेले होते हैं कुम्ब का मतलब भी तो कलश से होता उसकी महत्वता क्यों है उस कुम्ब की उस गड़े की महत्वता कहां से प्रगट हो गए शिव महापुरान की कथा कहती है अमारा ज़िए भगवान ओगहड़दानी शंकर स्वयम आद्धिशक्ति जगदंबा से कहते हैं कि जगदंबा तू क्या चाहती है बोल तो जगदंबा कहती है कि जहां मैं हूं वहां शंकर है यह आपने कह दिया पर कि जहां शंकर है, वहाँ पारवती का होना जरूरी है, उसके लिए सिद्ध करने के लिए एक इस्थान ऐसे बनाया जाए, जहान पर शंकर विराजमान है और शंकर के साथ पारवती विराजमान है, तो शिव जी ने कहा पारवती उसके लिए मैं तुझे एक सुन्दर कलश का निर्मान कर कर देता हूं कितना सुन्दर लिखा है देवी भागवत के अंदर कि जहां कि कलश की थापना होती है उस जगहा पर किसी देवताओं को बोलाने की जरुवत नहीं होती तेतिस कोटी देवता उस जगहा पर सुताव राजमान हो जाते है स्वयम तेतिस कोटी देवता स्वयम वह राजमान हो और कितनी महत होता कलश की महाराज है आप लोगों से भी निवेदान है चेत्री है प्रतिपदा है आज जिनके घर में ज्यादा रोग हो बिमारी हो लग यह या भए लग रहा हो डर लग रहा हो जडह चित्त में कहीं आपको भय का भान वराओ तो एक लोटा पानी एक कलश में जल भर कर रख लीजिए और रात भर उसको रखे रहने दो नावरातरी चल रहा है उस कलश को राद बर रख कर सुबा सुबा उस कलश में एक बेल डालकर उस जल को नीम के पेड़ के नीचे जहां चेत्री नवरात्रे में नीम के पेड़ के नीचे सारी विध्याएं आदिशक्तियां सारी देवी उस नीम के पेड़ के नीचे विराजमन रहती हैं उस कलश में एक बेल पत्र डालकर राद बर रखकर उस जल को पूरे घर में गुमा कर उस नीम के पेड़ के नीचे समर्पित कर दीजिए महराज घर में भय लगना बंद हो जाएगा कोई बड़ी बिमारी आपको घेरेगी नहीं और उस बिमारी से उस रोग से आप मुक्त पाएगे वो मिमारी आपको घेर नहीं कर दो कलश्च का इस संसार सागर से उबरने के लिए हम भगवान की कथा को अपने हिर्दय में अपनी चित्तवर्ति में अपने मन में उतार लें